अगर आप ऐसा सोचते हैं कि 21वीं सदी में कोई भी देश केवल सैन्य बल के आधार पर युद्ध जीत सकता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। आज पूरे विश्व में COVID-19 महामारी फैलाकर China बनना चाहता है विश्व की सबसे बड़ी ताकत। क्यों बढ़ रहा है भारत और China के बीच तनाव और क्या हथकंडे अपना रहा है China एक विश्व शक्ति बनने के लिए? कैसे कर रहा है China पूरे विश्व पर economic attack, biological attack, diplomatic attack and cyber attack? China किसी भी देश की इकोनॉमी को कमजोर करने के लिए कम कीमत पर अधिक निर्यात करता है, जिसके कारण उस देश की डोमेस्टिक बिजनेस, इंडस्ट्री और ट्रेड पूरी तरह से कोलैप्स हो जाती है और धीरे-धीरे वो देश China के प्रोडक्ट पर डिपेंड हो जाता है। इकोनॉमिकली कमज़ोर देशों को अपने देश में इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करने के लिए लोन या ग्रांट की आवश्यकता होती है। ऐसे में वो देश आईएमएफ या वर्ल्ड बैंक से लोन लेते हैं, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई होने की वजह से और क्राइटेरिया स्ट्रिक्ट होने की वजह से अधिकतर देश ऐसा नहीं करते हैं। ऐसे में China इन इकोनॉमिकली वीकर देशों को लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर अधिक लोन दे देता है, जिसकी वजह से उन देशों पर आर्थिक दबाव बढ़ जाता है। और साथ ही China इन कमज़ोर देशों में जैसे पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, मालदीव्स, इनमें बहुत अधिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर निवेश करता है। China ये जानते हुए भी कि ये देश लोन चुकाने में असमर्थ होंगे, तब भी इन देशों को लोन देता है और इन पर डिप्लोमेटिक प्रभाव बनाकर, प्रेशर बनाकर भारत जैसे शक्तिशाली देशों के खिलाफ इन देशों को इस्तेमाल करता है। और जब तक कोई देश China की इस कूटनीति को समझ पाता है, तब तक वो पूर्ण रूप से उसके डेट ट्रैप में फंस चुका होता है। देखो, एक तरफ तो China नेपाल में अपना ट्रेड बढ़ाने के लिए भारत के कोलकाता पोर्ट का इस्तेमाल करता है, और क्योंकि नेपाल China के डेट ट्रैप में फंसा हुआ है, उस पर डिप्लोमेटिक प्रेशर बढ़ाकर काला पानी के मुद्दे पर उसको भारत के खिलाफ भड़काता है। अब यहाँ भारत और नेपाल को एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, हम अपने दोस्त तो बदल सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं, इसीलिए पड़ोस में संबंध अच्छा रखना बहुत ज़रूरी है। और यदि आप चाहते हैं कि काला पानी को लेकर भारत और नेपाल के बीच में जो विवाद है इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। मैं आपको बताऊंगा कि इनसे कौन-कौन से नुकसान भारत और नेपाल दोनों को होंगे। डिप्लोमेटिक अटैक, China ये बखूबी जानता है कि भारत और नेपाल के हमेशा से ही अच्छे संबंध रहे हैं। नेपाल भारत और China का दोनों का पड़ोसी देश है, इसीलिए China ने नेपाल को कर्ज देकर अपने डेट ट्रैप में फंसा लिया है। एक तरफ तो China नेपाल में अपना ट्रेड बढ़ाने के लिए कोलकाता पोर्ट का इस्तेमाल करता है और दूसरी तरफ नेपाल को भारत के खिलाफ काला पानी को लेकर भड़काता है और बरगलाता है। And the next weapon of China, that is biological attack.
आज पूरे विश्व में COVID-19 महामारी फैली हुई है। दुनिया का लगभग हर एक देश इस बीमारी से ग्रस्त है। इस बात के भी पुख्ता सबूत नहीं है कि ये बीमारी China के वुहान शहर में लेबोरेटरी में पैदा की गई है या वहाँ की सी फूड मार्केट से आई है। खैर, इसकी जांच के लिए रिसर्च एजेंसीज लगातार प्रयास कर रही हैं, पर इस बात की भी आशंका है कि China इस तरह के बायोलॉजिकल वेपन बना रहा है। Cyber attack, it's a most powerful weapon in China's hand. Information technology के इस युग में हम applications, software, laptop, mobile phone, electronic gadget से जुड़े हुए हैं। China के लोग सच्ची देशभक्ति दिखाते हुए इन ग्लोबल प्लेटफॉर्म जैसे यूट्यूब, व्हाट्सएप, गूगल, इन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करने की बजाय अपने ही देश के डेवलप किए हुए सॉफ्टवेयर एंड एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करते हैं। और चाइनीज़ गवर्नमेंट भी इस बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखती है कि उनकी कंट्री का डेटा कहीं भी लीक ना हो। और वहीं आज हम भारत में चाइनीज़ टेक्नोलॉजी और उसके प्रोडक्ट से घिरे हुए हैं, जैसे mobile phone, tablet, electronic gadgets, application, software. यहाँ तक कि भारत के युवा पर टिकटॉक ने तो एक बहुत गहरा प्रभाव बना रखा है। ये चाइनीज़ ऐप और सॉफ्टवेयर्स भारत से अरबों रुपए का रेवेन्यू जनरेट करते हैं। मतलब इनडायरेक्ट वे में हम भारत के लोग ऐप्स का इस्तेमाल करके China को आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बना रहे हैं और China इसी पैसे का इस्तेमाल भारत के खिलाफ युद्ध करने के लिए कर रहा है। आज China भारत के Ladakh और अरुणाचल प्रदेश पर कब्जा करने की फिराक में है और हम भारतीय ये सोचकर घर में चैन की नींद सोए हुए हैं कि बॉर्डर पर हमारे जवान हमारी रक्षा करेंगे। 21वीं सदी में कोई भी युद्ध केवल सैन्य शक्ति के आधार पर नहीं जीता सकता, ये जीता सकता है Bullet और वॉलेट की पावर से। यदि आप एक सच्चे देशभक्त हैं और भारत को पावरफुल कंट्री, अनबीटेबल डेमोक्रेसी और स्ट्रॉन्ग इकोनॉमी के रूप में देखना चाहते हैं, तो मैं देश के नागरिकों से अनुरोध करता हूं कि भारत को फाइनेंशियली स्ट्रांग बनाने के लिए चाइनीज प्रोडक्ट का इंपोर्ट और ट्रेड बंद करें। जिस तरह से China ने सभी ग्लोबल सॉफ्टवेयर्स का बॉयकॉट और बैन किया हुआ है, ठीक उस तरह से हम भारतीयों को भी चाइनीज एप्लीकेशंस और चाइनीज सॉफ्टवेयर का बॉयकॉट और बैन कर देना चाहिए, जैसे टिकटॉक, शेयरिट और हेलो। हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा चलाए गए अभियान पर हमें जोर देना चाहिए, जैसे make in India, vocal for local and local to global. तभी भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनेगा और विदेश व्यापार करने से हमारा देश निरंतर प्रगति की ओर आगे बढ़ेगा। यहाँ मेरा देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को एक सुझाव भी है कि हमारे देश में China से इंपोर्ट पर इंपोर्ट ड्यूटी इतनी बढ़ा दें कि चाइनीज़ प्रोडक्ट इंडियन प्रोडक्ट से महंगे हो जाएं। ध्यान रखिए, एक देश की अर्थव्यवस्था तभी विकास करती है जब उस देश की जीडीपी और पर कैपिटा इनकम बढ़ती है। जब हम इंडिया में इंडियन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करेंगे तो हमारी जीडीपी बढ़ेगी और जब हम एक्सपोर्ट करेंगे तो भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनेगा।
साथियों, भारत का नागरिक और सच्चा देशभक्त होने के नाते मैं अपने मोबाइल फ़ोन में से सभी चाइनीज़ सॉफ्टवेयर्स को और एप्लीकेशंस को रिमूव कर रहा हूं और साथ ही साथ मेरी कंपनी में इस्तेमाल होने वाले सभी चाइनीज़ स्पेयर पार्ट्स और प्रोडक्ट को मैं इंडियन प्रोडक्ट और स्पेयर पार्ट से रिप्लेस कर रहा हूं, ताकि गर्व से कहूं मैं एक भारतीय हूं। मैं आप लोगों से एक विनम्र निवेदन करता हूं कि भारत को आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनाने के लिए मेरे इस अभियान से जुड़ें और इस जानकारी को सोशल मीडिया के माध्यम से हर भारतीय नागरिक के साथ ज़रूर शेयर करें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।